दोस्तों, भारतीय रुपया जिस रफ्तार से दुनिया भर में अपनी पकड़ मजबूत कर रहा है, उसे देखकर यह कहा जा सकता है कि भारतीय रुपया बहुत जल्द एक अंतर्राष्ट्रीय करेंसी बनने वाली है। आज एक रिपोर्ट ने खुलासा कर दिया है कि भारतीय रुपया बहुत जल्द डॉलर को पूरी तरह से बाईपास करने वाला है। आपको पता होगा कि दुनिया में अगर किसी करेंसी का राज है तो वह डॉलर है, जिसका पूरी दुनिया में एक तरफा राज चलता है। लेकिन जब से रूस यूक्रेन युद्ध शुरू हुआ तब से वैश्विक समीकरण पूरी तरीके से बदल गए हैं। रूस यूक्रेन के युद्ध के बाद पश्चिमी देशों ने रूस पर भारी सैंक्शंस लगा दिए और रूस को स्विफ्ट पेमेंट मैकेनिज्म से बाहर निकाल दिया, जिसके बाद रूस का अरबों डॉलर का फॉरेक्स रिजर्व सिर्फ दिखावे का रह गया और रूस का फॉरेक्स रिजर्व खुद रूस ही यूज नहीं कर पाया। यह सब क्रियाकलाप भारतीय सरकार बहुत ही पैनी निगाहों से देख रही थी और तब भारत सरकार को समझ आया कि डॉलर पर अपनी निर्भरता कम करना क्यों जरूरी है, क्योंकि कल को भारत जब अपना पीओके पाकिस्तान से वापस लेगा तो युद्ध होने का खतरा लाजमी है और तब यही पश्चिमी देश स्विफ्ट पेमेंट मैकेनिज्म वाला कार्ड भारत के सामने भी फेंक देंगे, जिससे भारत का फॉरेक्स रिजर्व पूरी तरह से बर्बाद हो जाएगा। इन पश्चिमी देशों पर आंख मूंद कर भरोसा करना भारत को बर्बाद कर सकता था, क्योंकि यह पश्चिमी देश किसी भी देश के सगे नहीं है। भारत ने तभी से डी डॉलराइजेशन ड्राइव को चलाना शुरू कर दिया था। अब खुद अमेरिकी अर्थशास्त्रियों ने यह कहना शुरू कर दिया है कि अमेरिका ने जो रूस पर प्रतिबंध लगाए थे उससे डॉलर को नुकसान हो रहा है और भारतीय रुपया इसका पूरा फायदा उठा रहा है। अमेरिका ने जो सैंक्शन रूस पर लगाए थे उससे रूस का रेवेन्यू कम बिल्कुल भी नहीं हुआ है, बल्कि यूरोपीय देशों में ही इसका उल्टा असर पहुंचा है। यूरोप में गैस और क्रूड ऑयल बहुत महंगा हो गया, जिससे उल्टा यूरोप को ही महंगाई झेलनी पड़ रही है और इसी का फायदा भारत ने उठाया है। भारतीय रुपए ने अमेरिकी डॉलर को पूरी तरीके से कमजोर करके रख दिया है। सबूत के लिए स्क्रीन पर रॉयटर्स न्यूज का एक आर्टिकल है, जिसके मुताबिक भारत और रसिया के बीच तेल व्यापार ने अमेरिकी डॉलर के दशकों पुराने प्रभुत्व को पूरी तरीके से खत्म कर दिया है। इस रिपोर्ट ने बताया है कि भारत दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा क्रूड ऑयल इम्पोर्टर देश है और रूस यूक्रेन युद्ध के बाद भारत ने रसिया के साथ तेल व्यापार को 16 गुना बढ़ा दिया है और इस व्यापार में भारत ने अपने भारतीय रुपए और रूबल को इस्तेमाल किया है। पिछले तीन महीनों में भारत और रूस के बीच लेन देन 100 मिलियन डॉलर के बराबर है, जिसका भुगतान भारतीय रुपए और रूबल में किया गया है, जिससे अमेरिकी डॉलर को भारी नुकसान हुआ है। भारतीय रुपए ने ग्लोबल करेंसी के तौर पर खुद को स्थापित करना इतनी तेजी से शुरू कर दिया है कि अब अमेरिकी अर्थशास्त्री यह कह रहे हैं कि अमेरिकी डॉलर को भारतीय रुपए ने मजबूती के साथ रिप्लेस करना शुरू कर दिया है।
अमेरिका को इसके ऊपर विचार विमर्श करने की जरूरत है। जी सात देशों ने 5 दिसंबर को रूस के क्रूड ऑयल के ऊपर प्राइस कैप लगा दिया था, जिसका मतलब यह था कि कोई भी देश रशियन क्रूड ऑयल 60 डॉलर पर बैरल से कम दाम में नहीं खरीद सकता। अगर किसी भी देश ने रशियन क्रूड ऑयल को 60 डॉलर पर बैरल से कम दाम पर खरीदा तो जी सात देश उस पर प्रतिबंध लगा देंगे। तब भारतीय विदेश मंत्री ने कहा था कि भारत जी सात का ऑब्जर्वर मेंबर है, हम जी सात के इस फैसले को मानने के लिए बाध्य नहीं हैं। हम वही करेंगे जो हमारे देश के लिए सही है। हमारे विदेश मंत्री जी का यह बयान काफी चर्चा में भी रहा था। भारतीय रुपए ने अब अमेरिकी डॉलर को बाईपास करना पूरी तरीके से शुरू कर दिया है। भारत रूस के साथ साथ यूएई, सऊदी अरब, सिंगापुर, बांग्लादेश व कई अफ्रीकी देशों के साथ भी भारतीय रुपए में ट्रेड करना शुरू कर चुका है। भारतीय रुपए को इंटरनेशनल करेंसी बनाने के लिए भारत सरकार अपना पूरा दमखम लगा रही है और अगर यह डी डॉलराइजेशन की ड्राइव ऐसी ही रफ्तार से चलती रही तो बहुत जल्द भारतीय रुपया एक इंटरनेशनल करेंसी बनकर सामने आएगी, जो भारत के ट्रेड से डॉलर का प्रभुत्व पूरी तरीके से खत्म कर देगी। बहरहाल आपकी इस बारे में क्या राय है कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ ही वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।